Hello everyone, welcome to my YouTube channel. So आज हम Physical Science का macro lesson plan 14 discuss करेंगे। सो, जब भी हम कोई लेसन प्लान बनाते हैं तो उसमें कुछ जनरल इन्फॉर्मेशन फिल करते हैं, जैसे कि सब्जेक्ट हमारा Physical Science है, topic आज हमने Non metals लिया है और ये Class 7th का topic है। डेट और पीरियड आप वही फिल करेंगे जिस भी डेट में आप बच्चों को ये lesson plan पढ़ा रहे हो। Then आते हैं हमारे जनरल ऑब्जेक्टिव्स। सो जो हमारे जनरल ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो सब्जेक्ट ओरिएंटेड होते हैं, यानी कि अगर हम बच्चों को सब्जेक्ट Physical Science पढ़ा रहे हैं तो उसे पढ़ाने के हमारे क्या ऑब्जेक्टिव्स होने चाहिए, क्या उद्देश्य होने चाहिए। सो, बच्चों में एटीट्यूड, वैल्यूज़, एथिक्स डेवलप होगा, बच्चों में जो लर्निंग एक्टिविटी है वो फास्टर होगी, उनमें प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी आएगी। जो बच्चे हैं वो Physical Science को समझकर अपनी डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हैं और उसे इम्प्रूव कर सकते हैं, नए आइडियाज़ ला सकते हैं। सो ये सभी ऑब्जेक्टिव्स हमारे जनरल ऑब्जेक्टिव्स में आएंगे। Then आते हैं हमारे स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स। सो जो हमारे स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स होते हैं वो topic ओरिएंटेड होते हैं, यानी अगर हम बच्चों को topic Non metals पढ़ा रहे हैं तो उसे पढ़ाने के हमारे क्या ऑब्जेक्टिव्स होने चाहिए। सो बच्चे, अ, Non metals को समझकर उसे अच्छे से डिफाइन कर पाएंगे, उन्हें फिजिकल प्रॉपर्टीज़ के बारे में पता चल जाएगा, वो बच्चे, अ, बच्चे Non metals को पढ़कर उसकी यूजेस जान पाएंगे, अपनी डेली लाइफ में उसे यूज़ भी कर सकते हैं। Then सो ये सभी ऑब्जेक्टिव्स हमारे जो भी topic से रिलेट रहेंगे वो स्पेसिफिक ऑब्जेक्टिव्स में आएंगे। Then आते हैं हमारे इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन। सो जो हमारे इंट्रोडक्टरी क्वेश्चन होते हैं उनका जो पूछने का मेन एम होता है वो होता है बच्चों की प्रीवियस नॉलेज चेक कर पाएँ और बच्चों में इंटरेस्ट आ जाए जो भी topic टीचर पढ़ा रहे हैं। सो, इसमें क्या होता है कि एक जिगजैग पैटर्न फॉलो होता है, यानी कि जो क्वेश्चन फर्स्ट का आंसर है उससे रिलेट करके नेक्स्ट क्वेश्चन पूछना होता है, फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर आएगा उससे रिलेट करके नेक्स्ट क्वेश्चन। सो ऐसे करते करते उन्हें हमें अपने topic पे ले आना है, तो उनसे बच्चों का इंटरेस्ट भी बना रहेगा, उन्हें लगेगा बीच बीच में कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, तो वो बहुत ज़्यादा आंसर भी अच्छे से कर पाएंगे। सो इसमें दो कॉलम बनेंगे, एक है प्यूपल टीचर एक्टिविटी एंड एक है students activity. So question first is where do you go for study every day. तो हम पढ़ने के लिए रोज़ कहाँ जाते हैं, बच्चे स्कूल में ही जाते हैं रोज़। Then second is where do you sit in the school for study. तो आप कहाँ बैठ कर पढ़ते हैं, तो क्लासरूम में बैठ कर पढ़ते हैं। Then third, name some things you see in the classroom. तो क्लासरूम में कुछ चीज़ों के नाम बताइए जो आप देखते हैं रोज़ में। So table, chair, black board, window etcetera. तो जो भी आपके जब आप पढ़ा रहे हो बच्चे जो भी बता रहे हो वो भी लिख सकते हैं। Then fourth is what are the chair tables made up of. तो वो किस चीज़ की बनी होती हैं, सो वुड, तो वो ज़्यादातर देखा जाता है कि क्लासेस में वुड की बनी हुई होती हैं। Then fifth is what the wood is called is in scientific language. So क्या कहते हैं, सो ये प्रॉब्लमेटिक आंसर आ जाएगा। Then हमारा स्टेटमेंट ऑफ द एम आ जाता है जब भी हम प्रोबेबल आंसर आ जाता है। So students today we will study about non metals. So ये प्यूपल टीचर बता देंगे।
देन हमें कुछ टीचिंग पॉइंट सेलेक्ट करने होते हैं जब हम lesson plan पढ़ा रहे होते हैं। सो फर्स्ट टीचिंग पॉइंट हमारा Non metals है। So expected behaviour objectives, students will be able to connect previous knowledge to the new knowledge. Then हमारे कुछ कॉलम्स बनेंगे जिसमें जो फर्स्ट कॉलम है वो है प्यूपल टीचर एक्टिविटी का, जिसमें वो डेवलपिंग क्वेश्चन पूछेंगे। So developing question developing stage पे पूछी जाती हैं lesson plan की, और बच्चों को इनमें लॉजिकल वे में आंसर करना होता है जो कि topic से रिलेट करके पूछी जाते हैं। देन हमारा नेक्स्ट कॉलम आएगा स्टूडेंट्स एक्टिविटी का, तो जो भी बच्चे आंसर बताएंगे वो हम इसमें लिख देंगे। देन नेक्स्ट है टीचिंग मेथड, टीचिंग टेक्निक, जो भी प्यूपल टीचर यूज़ करेंगे टेक्निक या टीचिंग एड वो हम इस कॉलम में लिख देंगे। And then last is evaluation column. So इसमें लास्ट में हम बच्चों से इवैल्यूएशन क्वेश्चन पूछते हैं तो वो उस कॉलम में आ जाएगा। So question first is what is the first metal in the periodic table. So बच्चों को आराम से पीरियोडिक टेबल बता देंगे कि फर्स्ट मेटल क्या होता है, so hydrogen. Then second is what are non metals. So ये प्रॉब्लमेटिक आंसर आ जाएगा। सो, जब भी प्रॉब्लमेटिक आंसर आ जाए तो प्यूपल टीचर फिर देन अपना जो टीचिंग पॉइंट है उसे एक्सप्लेन करेंगे, यानी Non metals को। देन जो ये टीचिंग मेथड या टेक्निक है वो क्या है, क्वेश्चन आंसर मेथड है, क्योंकि प्यूपल टीचर ने यहाँ पे बच्चों से क्वेश्चंस पूछे और उन्होंने आंसर दिए हैं, तो ये क्वेश्चन आंसर टेक्निक आएगी। Then pupil teacher statement. So a chemical element that lacks metal properties and is capable of forming anions, acids, oxides and stable hydrogen compounds. Example hydrogen, chlorine, fluorine, etc. So ये सब एग्जाम्पल दिए हैं, आप चाहें तो इसमें और इन्फॉर्मेशन ऐड कर सकते हैं, मैंने सिर्फ एक पैराग्राफ में ही लिखा है। देन स्टूडेंट्स एक्टिविटी में students will listen and understand carefully. Then जो नेक्स्ट कॉलम है टीचिंग मेथड या टेक्निक, सो ये एक्सप्लेनेशन मेथड है क्योंकि प्यूपल टीचर ने यहाँ पे अपना टीचिंग पॉइंट यानी कि Non metals एक्सप्लेन किया है। देन आता है लास्ट में evaluation question. So evaluation question हम सबसे लास्ट में पूछते हैं जब हम अपना टीचिंग पॉइंट खत्म कर देते हैं, सो जिससे हम चेक कर पाएँ कि बच्चों को हम जितना समझा रहे हैं वो कितना समझ पा रहे हैं। So first is give example of non metals. Then आता है हमारा सेकेंड टीचिंग पॉइंट जो कि है physical properties of non metals. So expected behaviour objectives, students will be able to connect previous knowledge to the new knowledge. Then again same column आएंगे जैसे हमने फर्स्ट टीचिंग पॉइंट में बनाए थे। सो डेवलपिंग क्वेश्चन पूछेंगे pupil teacher. So first is what are non metals. So elements that lacks metal properties, तो वो नॉन मेटल की कैटेगरी में आ जाते हैं। Then second is what is ductility. So ये प्रोबेबल आंसर आ जाएगा। सो जब भी प्रोबेबल आंसर आ जाए तो प्यूपल टीचर एक्सप्लेन करेंगे कि डक्टिलिटी क्या होता है। देन जो हमारा नेक्स्ट कॉलम था टीचिंग मेथड या टेक्निक, ये क्वेश्चन आंसर मेथड है क्योंकि प्यूपल टीचर ने यहाँ पे क्वेश्चन पूछे और बच्चों ने आंसर किए हैं। Then pupil teacher statement. So ductility, non metals are non ductile in nature except for carbon. So जो डक्टिलिटी होता है वो क्या होता है, किसी भी चीज़ को स्ट्रेच करके उसे वायर की फॉर्म में लाना। सो, इसमें लिखा हुआ है non metals are not ductile. So उन्हें हम Non metals को इस फॉर्म में नहीं ला सकते, तो ये डक्टिलिटी होती है। Then second properties, physical properties, they are non lustrous as they do not have any shiny appearance. उन्हें कोई शाइनी अपीयरेंस नहीं होते तो वो नॉन लस्ट्रस होते हैं। अगर शाइनी अपीयरेंस होता तो वो लस्ट्रस में होते।
Then third is they are also bad conductor of heat and electricity. So वो बैड कंडक्टर्स होते हैं हीट और इलेक्ट्रिसिटी के। आप चाहें तो इसमें और भी फिजिकल प्रॉपर्टीज ऐड कर सकते हैं, बहुत सारी होती हैं, मैंने सिर्फ तीन ही लिखी हैं। देन आता है हमारा नेक्स्ट कॉलम जो कि था students activity. So students will listen and understand carefully. So जब प्यूपल टीचर पढ़ा रहे हैं तो बच्चे तो ध्यानपूर्वक सुनेंगे और समझेंगे। देन नेक्स्ट कॉलम है हमारा टीचिंग मेथड या टेक्निक। सो ये एक्सप्लेनेशन मेथड है क्योंकि प्यूपल टीचर ने यहाँ पे बच्चों को एक्सप्लेन किया है अपना टीचिंग पॉइंट। देन लास्ट में आता है इवेल्युएशन क्वेश्चन। सो ये टीचिंग पॉइंट के बिल्कुल लास्ट में पूछना होता है। So question is, is non metal are good conductor of electricity. तो अब बच्चे इसे आराम से आंसर कर पाएंगे। देन आता है हमारा थर्ड टीचिंग पॉइंट जो कि है यूजेस ऑफ Non metals. तो इसमें हम जानेंगे कुछ यूजेस Non metals के। So expected behaviour objectives, students will be able to connect previous knowledge to new knowledge. Then हमारे फिर से सेम कॉलम्स बनेंगे जैसे हमने प्रीवियस टू टीचिंग पॉइंट्स में बनाए हैं। So developing question first is which non metal has the property of ductility. So ये हमने प्रीवियस बताया है carbon. Then second is what are the uses of non metals. So ये प्रॉब्लमेटिक आंसर है, बच्चों को मे भी ना पता हो कि यूजेस क्या होते हैं Non metals के। सो अब प्यूपल टीचर बताएंगे। देन जो नेक्स्ट कॉलम था टीचिंग मेथड टेक्निक, सो ये क्वेश्चन आंसर मेथड है। Then pupil teacher statement. So some uses of non metals are, first they are used for the preparation of ammonia, nitric acid and fertilizers. So जो Non metals होते हैं वो प्रिपरेशन अमोनिया की, नाइट्रिक एसिड और फर्टिलाइजर्स में यूज़ होते हैं। Then second is for the purification of water chlorine is use. So chlorine भी एक नॉन मेटल है, तो जब भी प्योरिफिकेशन ऑफ वाटर होता है तो क्लोरीन उसमें यूज होता है। Hydrogen is very useful is rocket fuel. तो ये तो सबको ही पता है कि जो रॉकेट्स में यूज़ होता है फ्यूल वो हाइड्रोजन से होता है। Then last is carbon can be use to make pencils when it is a graphite form. So carbon भी नॉन मेटल है। सो ये यूज़ होता है जब हम पेंसिल्स बनाते हैं ग्रेफाइट फॉर्म में। Then students activity. So students will listen and understand carefully. Then next column teaching method या फिर टेक्निक। सो ये एक्सप्लेनेशन मेथड था क्योंकि पीपल टीचर ने यहाँ पे बच्चों को एक्सप्लेन किया है। Then demonstration technique. So demonstration technique में क्या होता है, जब भी हम कुछ बच्चों को डेमोन्स्ट्रेशन को शो करके दिखाते हैं तो बच्चों को वो ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है और टीचिंग लर्निंग प्रोसेस उससे ज़्यादा बेटर होता है। सो हम कोई भी चार्ट या मॉडल या फिर कोई रियल ऑब्जेक्ट बच्चों को जब दिखाते हैं तो उन्हें वो ज़्यादा टाइम तक चीज़ें याद रहती हैं। सो हमने एक चार्ट पेपर पे जो भी हम दिखाएंगे बच्चों को उसका एक मिनीचर यहाँ पे लगेगा। So uses of non metal. So carbon, carbon is the form, carbon in the form of graphite is used as the lead of the pencil. जो लेड होती है पेंसिल की जहाँ से आप लिखते हैं सो उसमें यूज़ होती है। Then silicon, it is used for making transistors, microchips and solar cells. Then sulphur, it is used in skin, fire fireworks, gun powder and sulphuric acid. So ये कुछ यूजेस हैं जो हमने डायग्राम के थ्रू समझाए हैं। देन लास्ट में आता है हमारा evaluation question. So what are the uses of non metals. So ये बच्चों को बताना है।
देन लास्ट में आता है हमारा रिकैप्चुलेशन, यानी कि रिवीजन एक शॉर्ट क्वेश्चंस के थ्रू करा देते हैं प्यूपल टीचर बच्चों का। So question first is non metals are dash conductor of heat and electricity. Then second is give two examples of non metal. Third, metals are shiny, इसमें बताना ये ट्रू है या false. Then fourth is what is ductility. Then आता है हमारा black board work. So black board work का एक मिनिएचर प्यूपल टीचर को अपने लेसन प्लान में लगाना होता है। जब भी वो कोई ब्लैक बोर्ड पे एक्टिविटी करते हैं, कुछ लिख के दिखाते हैं, तो उसका एक मिनिएचर यहाँ पे लगा देंगे। देन सबसे लास्ट में आता है होमवर्क। सो होमवर्क इंपॉर्टेंट होता है। So question first is write four uses of non metals. Then second, what are the physical properties of non metals. So pupil teacher next day आके इसको चेक करेंगे। सो, यहाँ पे हमारा लेसन प्लान खत्म होता है। If you like this video then please like, share and subscribe the channel. Thank you.